हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे राजस्थान पटवारी 2020 का जो एग्जाम होने वाला है उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फाइनली आज जो है वो चौवालीस सौ इक्कीस पोस्टों के लिए आपके ऑनलाइन फॉर्म है वो स्टार्ट हो गए हैं बीस तारीख से। तो अपने ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल कर देना अच्छे से पूरा चेक करके, किसी भी प्रकार की गलती नहीं करनी है, कैटेगरी में नहीं करनी है, एज में नहीं करनी है, तो एक बार अच्छे से चेक करके सबमिट कर देना, क्योंकि सबमिट होने के बाद में वो चेंज नहीं होता है। तो बहुत सारे बच्चों ने जैसे राजस्थान पुलिस में गलतियां की थी, फोटो को लेकर, सिग्नेचर को लेकर, कैटेगरी को लेकर, तो वैसा नहीं करना है। तो एक बार पाँच मिनट मिनट लेके अच्छे से चेक करना है और फिर फाइनली सबमिट करना है जब आप फीस पे कर रहे हो उस टाइम पर। इसके अलावा जो बच्चे, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं जो फाइनल ईयर में है, जो फाइनल ईयर में है इस साल, वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो आप लोग भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। चलिए हम डिस्कस करने वाले हैं आज सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है कि कैसे इसकी तैयारी करनी है और किन किन पार्टों पे ज़्यादा ध्यान देना है और कहाँ से हमें तैयारी करनी है, उन्हीं चीज़ों के बारे में विस्तार से हम डिस्कस करेंगे। तो फॉर्म फिल कर देना। एक तो नॉर्मली ये कि लास्ट डेट तक वेट नहीं करना है, लास्ट में साइट जो हैंग हो जाती है और इसका वो कोई मैटर है नहीं नॉर्मली कितने फॉर्म भरे गए हैं कितने नहीं भरे गए हैं, क्योंकि ऑफिशियल डाटा है वो बाद में आ जाएगा। अगर दस लाख फॉर्म भरोगे तो भी आपको फॉर्म भरोगे, अगर पाँच लोग लोग भरे फार्म भरेंगे तो भी आप भरोगे, तो फॉर्म तो आपको भरना है, तो वेट किस चीज़ का करना है, ठीक है, राइट। अगर तैयारी अच्छी सी होगी तो कोई फर्क नहीं पड़ता कितने फॉर्म। चलिए इससे पहले कि हम पैटर्न की बात करें और तैयारी की बात करें, उससे पहले आप लास्ट बार की मेरिट देखिए एक बार। लास्ट बार जो मेरिट रही थी वो 196 रही थी जनरल की, और ओबीसी की थी 193 थी, और एससी की एसटी की जो थी वो 160 थी, और एससी की जो थी वो एक सौ अड़सठ मेरिट रही थी। तो 196, ठीक है। हालांकि लास्ट बार से इस बार में बहुत परिवर्तन है, क्योंकि लास्ट बार एक तो एग्जाम दो हुए थे और अब की बार एक ही एग्जाम होने वाला है, पहला परिवर्तन तो थे। दूसरी बार ये था कि लास्ट बार ये हुआ था कि पहली बार कुछ पैटर्न चेंज हुआ था, क्वेश्चन का लेवल चेंज हुआ था, तो जिनका जीके अच्छा था वो ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाए थे, जिनका मैथ अच्छा था वो फर्स्ट पेपर है वो पार कर गए थे, राइट, यही हुआ था नॉर्मली। लेकिन इस बार इस बार जो सबसे मुख्य रोल है वो जीके का ही है। पिछली बार जो मैथ वाले जो थे उनको ज़्यादा फ़ायदा हुआ था, लेकिन इस बार जिनकी मैथ कमज़ोर है उनको कोई खास नुकसान नहीं होने वाला है, ठीक है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है तैयारी करने के लिए, ठीक है। आप कितने भी बुक पढ़ लीजिए, कितनी भी थ्योरी पढ़ लीजिए, अब देखिए जीके ही जीके है पूरा। अगर पार्ट ए की बात करेंगे आप टोटल अड़तीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें सिर्फ जीके है। पार्ट बी की बात करेंगे इसमें तीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें सिर्फ जीके आता है आपका, ठीक है। इसके अलावा कंप्यूटर आएंगे, इसके पंद्रह क्वेश्चन हैं, ये भी कंप्यूटर के क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं, ठीक है। हिंदी इंग्लिश से भी बाईस क्वेश्चन है। मैथ रीजनिंग वाला पार्ट कह सकते हो आप नॉर्मली, ये पैंतालीस क्वेश्चन है, इसमें रीजनिंग आ जाएगी। मैथ रीजनिंग ज़्यादा है, मैथ का मैथ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इतनी ज़्यादा, जिनका रीजनिंग अच्छा है। और मैथ के भी टॉपिक हार्ड वाले नहीं है, ईजी ईजी लेवल वाले टॉपिक है, तो वो भी आप कवर कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, देखिए अगर आपने पिछले वाला पेपर देखा है और अगर आपको जीके पर कुछ ज़्यादा ही कॉन्फिडेंस है तो मैं आपको एक बार ज़रूर कहूँगा कि लास्ट बार वाला जो ग्राम सेवक का पेपर हुआ था वो एक बार खोल के देख लेना, और फिर जाके उसकी मेरिट देख लेना कि उस पेपर की मेरिट कितनी रही थी, क्योंकि इस एग्ज़ाम का और उस एग्ज़ाम का 90% सिलेबस सेम है। ठीक है, जो पटवारी ग्राम सेवक का एग्जाम हुआ था और इस बात का पटवारी का जो एग्जाम हुआ इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। और जीके क्या कर सकता है ये आप उस ग्राम सेवक का पेपर जाके देख लीजिएगा। चौवालीस पैंतालीस परसेंट मेरिट रहना, वो भी ग्राम सेवक जैसे एग्जाम की, वो भी इस टाइम पर जब कंपटीशन इतना हार्ड हो गया है, इतने लोग पेपर देते हैं, तो कितनी बड़ी चीज़ है। ठीक है, तो जीके चाहे आप कितना भी अच्छा हो, ज़रूरी है कि आप उसकी कितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, देखिए एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी जीके के मामले में कि जीके पूरा जीके तो किसी को नहीं आता है, और लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या जितना आपने पढ़ा है क्या उतने में से आप क्वेश्चन सही कर सकते हैं। अगर उसी क्वेश्चन को किसी दूसरी लैंग्वेज में पूछ लिया जाए या उसी क्वेश्चन को शब्द को चेंज करके अगर पूछ लिया जाए, एक शब्द के लिए दूसरा शब्द यूज करके पूछ लिया जाए, तो क्या उसी क्वेश्चन को आप उसी तरीके से सही कर सकते हैं? ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है फिलहाल जीके के अंदर। ठीक है, क्योंकि नॉर्मली होता है कि जो टॉपिक हम पढ़ते हैं क्वेश्चन उन्हीं टॉपिक में से आता है, फिर भी हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है क्योंकि कन्फ्यूज हो जाते हैं उस पूछने के तरीके से, उस लैंग्वेज से। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि डेली आप जो टॉपिक पढ़ते हो उस टॉपिक का आप डेली टेस्ट दें, ताकि उससे जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे भी क्वेश्चंस बनते हैं, लैंग्वेज चेंज करके आप इनको सोल्व कर सकें। और इससे क्या हो जाएगा कि आप टॉपिक पढ़ेंगे, उसके बाद में उसी टॉपिक का अगर आप टेस्ट देंगे तो पहले आप थ्योरी पढ़ेंगे, फिर उसका का प्रैक्टिस हो जाएगा और फिर आपका प्रैक्टिस का रिवीजन भी हो जाएगा और आपके माइंड में रहेगा कि किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और इस क्वेश्चन को और किस तरीके से पूछा जा सकता है, और यही सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, समझ लीजिए। इसके अलावा जो पार्ट ए को पार्ट बी से मिलान करते हैं, इन क्वेश्चनों की आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे, वैसे प्रैक्टिस करने का मतलब ये नहीं है कि आपको याद हो जाएगा या समझ में आ जाएगा। प्रैक्टिस करने का मतलब ये होता है कि जो चीज़ें पढ़ी है, आप जो ऑप्शन को लेके कन्फ्यूज़ होते हैं वो कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। दूसरी चीज़, जो आपको क्वेश्चन उसी सेम क्वेश्चन को अगर किसी थोड़ा सा दूसरे लैंग्वेज में पूछ लिया जाए तो वो आपका कन्फ्यूज़न जो होता है वो नहीं रहेगा, राइट। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट है, जीके ही सब कुछ। अब की बार जिसका जीके अच्छा हो गया वो सब कुछ अच्छा कर देगा, क्योंकि पिछला मैथ में प्रॉब्लम थी, रीजनिंग में इतना ज़्यादा नहीं थी, तो आपकी मैथ इतना पार्ट नहीं है, रीजनिंग का ज़्यादा है। तो रीजनिंग नॉर्मली आप कर दोगे क्योंकि राजस्थान पुलिस के लिए आप रीजनिंग पढ़ रहे हो। हालाँकि कुछ टॉपिक हैं जो थोड़ा अलग हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप राजस्थान पुलिस के लिए पढ़ रहे हो तभी आपका ये भी कवर हो जाएगा। और मैथ वाला पार्ट इतना ज़्यादा हार्ड है नहीं, छोटा सा पार्ट है, तो आप नॉर्मली कर लेंगे। ठीक है, अब देखिए तैयारी करनी कहाँ से है, कैसे, क्यों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए मैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप का कहूँगा क्यों इंपॉर्टेंट है अनअकैडमी लर्निंग ऐप का, पहली चीज़ समझिए, आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी कि क्या ज़रूरी है। पहली बात सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोचिंगों में आप जो पंद्रह बीस हज़ार रुपये देते हो आपको उतनी फीस नहीं देनी पड़ेगी, सबसे इंपॉर्टेंट।
दूसरी चीज़, कोचिंगों में नॉर्मली आपका एक बार सिलेबस हो जाता है तीन या चार महीने में, और यहीं पर आपका एग्जाम तक आपका तीन चार महीने में जो कोर्स सिलेबस आपका एक बार होता है वो उतने टाइम में आपका तीन से चार बार कोर्स पूरा का पूरा रिवीजन करवा दिया जाएगा। ठीक है, आपको ऑलरेडी बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे जो आपको दिख रहे हैं, ये इतने कोर्स हैं जो वहाँ पर हो चुके हैं, तो ये तो आप फ्री देख सकते हो। इतने कोर्स की आप पीडीएफ ले सकते हो। जैसे राजस्थान की टॉपिक के इक्यानवे कोर्स हो चुके हैं, rajasthan history, geography, art culture के अलग अलग टीचर के, तो किसी का भी देख सकते हो, सबका देख सकते हो। पॉलिटी के पैंतालीस है, प्रैक्टिस और मैंने प्रैक्टिस करने वाला टेस्ट है वो इकतीस कोर्स है। इकतीस कोर्स में अगर प्रत्येक में मान के चलिए अगर बीस बीस टेस्ट है तो अभी छः सौ बीस टेस्ट है वहाँ पर आपको। जियोग्राफी के इकतीस कोर्स हो चुके हैं, लैंग्वेज के हिंदी इंग्लिश के अट्ठाईस कोर्स हैं, इंडियन हिस्ट्री के आपको सत्ताईस कोर्स मिल जाएंगे, करंट अफेयर के पूरे साल के तेईस कोर्स हैं जिसमें क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। ठीक है, इसके अलावा साइंस के इक्कीस कोर्स हैं आपको, और मैथ रीजनिंग के भी आपको सारे कोर्स मिल जाएंगे वहाँ पर। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि वहाँ पर पचास फुल मॉडल पेपर मिलेंगे आपको, यानी दो महीने तो कंटिन्यू आपको मॉडल पेपर से प्रैक्टिस करवाई जाएगी, सेम एग्जाम का पैटर्न, सेम टाइमिंग, और वो भी आपको रैंक पता चलेगी डेली कि आपका कितना स्कोर बना है, जितने बच्चों ने पेपर दिया उसमें आपकी रैंक कौन सी है, कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं, और किस पार्ट में कितने कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं। तो पचास फुल मॉडल पेपर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको राजस्थान जीके के दस हज़ार क्वेश्चन की प्रैक्टिस, साइंस के पाँच हज़ार क्वेश्चन की प्रैक्टिस, कंप्यूटर के तीन हज़ार क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज, ये सारी लाइव टेस्ट सीरीज रहेगी। फुल थ्योरी तो आपकी होगी होगी, प्रत्येक सब्जेक्ट वाइज, प्रत्येक टॉपिक वाइज बार बार रिवीजन करवाया जाएगा, वो भी एक टीचर नहीं, टोटल चालीस टीचर वहाँ पर आपको पढ़ाएंगे। तो आप किसी का भी देख सकते हैं, ऑफलाइन देख सकते हैं, आप ऑनलाइन देख सकते हैं, आप पीडीएफ ले सकते हैं, वहीं पर सारे कोर्सेज की टेस्ट सीरीज देख सकते हैं, अपनी रैंक देख सकते हैं। ठीक है, और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट कि उस टाइमिंग के लिए, जितने टाइम के लिए आपने रजिस्ट्रेशन किया उसके लिए आप पटवारी के साथ साथ राजस्थान पुलिस की तैयारी कर सकते हैं, हाई कोर्ट की तैयारी कर सकते हैं, या फिर किसी और एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो उसकी भी आपके अलग से फीस नहीं ली जाएगी, एक ही फीस में आपकी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, आपने अनअकैडमी पे मेरे बहुत सारे टेस्ट दिए भी होंगे, और कल एक और टेस्ट करेंगे आप लोगों के लिए डेमो के तौर पर फ्री, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। कल बारह बजे की टाइमिंग रहेगी, लिंक मैं दे दूंगा। ठीक है, करना कैसे, रजिस्ट्रेशन क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, कैसे आपको छूट मिलेगी। जैसे आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करते हो तो सबसे पहले आपसे पूछा जाता है कैटेगरी, तो आरपीएससी कैटेगरी देना है, अपनी आईडी बना लेनी है। आईडी बनाने के वाले इन तीन लाइनों पे आप ओके करोगे यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर नाम आएगा प्लस का, प्लस पे ओके करते आपको पहला ये पेज खुलेगा, इसमें आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे ओके करना है, ये फिर आपका दूसरा पेज खुलेगा इस तरह का। इसमें आपको मंथ सेलेक्ट करना है कि कितने मंथ के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो कम से कम तीन या छः महीने के लिए ज़रूर कीजिए, और अगर मेरा एडवाइस माने तो छः से बारह महीने के लिए, क्योंकि पटवारी के एग्जाम में आपसे छः महीने तो कम से कम लग ही जाएंगे, तो छः महीने का, छः महीने के मान के चलते हैं तो छः महीने की फीस होती है यहाँ पर छप्पन सौ।
और एक साल की होती है सात हज़ार सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है, एक साल की। उसमें भी आपको छूट मिल जाएगी। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो ये आपका तीसरा पेज खुलेगा। यहाँ पर नॉर्मली आपको पूछा जाएगा रेफरल कोड, तो यहाँ पर Prahlad Saran दे दीजिए या प्रहलाद लाइव के नाम से दे दीजिए। और सबसे पहले इसको अप्लाई करना है, तो यहाँ पर जो इतनी फीस होगी उसमें आपका दस परसेंट कट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको क्रेडिट नाम दिख रहा है, यहाँ पर आपको कुछ क्रेडिट हो गए, अगर आपने पहले वीडियोस देखे हैं तो आपको कुछ कॉइन मिले हैं, तो इन क्रेडिट का भी आप अप्लाई कर देना, तो 10-15% ये भी आपका छूट हो जाएगा। एंड टोटल आपको 20 से 25% टोटल छूट मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको टोटल फीस में से कटौती दिख जाएगी, फिर कंटिन्यू करके आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपको एक तो ज़्यादा फीस, मान छः महीने की अगर छप्पन सौ है तो दस परसेंट पाँच सौ साठ तो वैसे ही कम हो गया, पाँच सौ साठ तो लगभग पाँच हज़ार रुपये, तो छः महीने में मात्र पाँच हज़ार रुपये, वो भी राजस्थान पुलिस पटवारी। फ़ायदा ये है सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर कि आपको डेली पूरा कोर्स होगा, कोर्स होते ही उसकी आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी, ठीक है। डेली हर टॉपिक की प्रैक्टिस, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, जितने भी पुराने क्वेश्चंस आए हैं वो कवर हो जाएंगे, और उन लेसन के साथ, थ्योरी के साथ तो प्रैक्टिस चलती रहेगी। इसके अलावा भी आपके अलग-अलग टेस्ट सीरीज चलती रहेगी, प्रैक्टिस सेशन चलते रहेंगे और मॉडल पेपर आपके अलग से चलते रहेंगे, तो वो भी आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको कोई और सब्जेक्ट की ये कंटिन्यू जो पहले कोर्स हो गए वो तो देख ही सकते हैं, इसके अलावा वाले कोर्स जो हैं वो भी आप देख सकते हैं जो अभी ऑनलाइन चल रहे हैं। कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं होगा, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं होगा जिसकी वहाँ पर आपको तैयारी नहीं करवाई जाएगी, ठीक है। तो अगर अच्छे से तैयारी करनी है तो रजिस्ट्रेशन करना है, थोड़ा सा पढ़ना है सीरियस होके। बाकी का कोई डाउट है कैसे रजिस्ट्रेशन करना है तो मैं नंबर छोड़ देता हूँ, और तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं समझा दूंगा। और इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है वो भी आप देख सकते हो, और डेली रात की आठ बजे हम इसकी लाइव टेस्ट सीरीज यहाँ पर भी शुरू कर रहे हैं, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट, ठीक है। क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि एग्ज़ाम बार बार नहीं आता है और चार पाँच हज़ार रुपये कोई ज़्यादा नहीं होते जब आप सारे एग्ज़ाम को एक प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पर एक जगह आप हर एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी फॉर्म है वो ध्यान से फिल करना ही है, किसी भी प्रकार की कोई भी गलती नहीं करनी है, ना फोटो में, ना सिग्नेचर में, ना कैटेगरी चूज करने में, ना ही किसी स्पेलिंग में मिस्टेक करनी है, ठीक है। हालांकि बाद में आपको संशोधन का मौका शायद दे दिया जाए, लेकिन ऐसी कुछ करना ही नहीं है कि आपको फिर पछताना पड़े। तो एक ही फॉर्म फिल कीजिए, जो अंडर ग्रेजुएट हैं यानी फाइनल ईयर में है वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, और डिप्लोमा का तो आपको पता ही है, ठीक है, जो कंटिन्यू है डिप्लोमा चल रहा है वो भी आप कर ही सकते हैं, ठीक है। एज की कोई दिक्कत नहीं है, अठारह से चालीस वर्ष तक है, और अलग अलग कैटेगरी वाइज फीस आप जानते ही नॉर्मली, ठीक है। बाकी का कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।